हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे। आइए आज आपका अध्याय वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल आगे समझना शुरू करते हैं। अभी तक हमने विभिन्न आकृतियों के क्षेत्रफल पृथक पृथक रूप से ज्ञात किए हैं। आइए अब समतल आकृतियों के कुछ संयोजनों कॉम्बिनेशंस के क्षेत्रफल ज्ञात करने का प्रयत्न करें। हमें इस प्रकार की आकृतियाँ दैनिक जीवन में तथा विभिन्न रोचक डिज़ाइनों के रूप में देखने को मिलती हैं। फूलों की क्यारियाँ, नालियों के ढक्कन, खिड़कियों के डिज़ाइन, मेजपोशों पर बने डिज़ाइन आदि ऐसी आकृतियों के कुछ उदाहरण हैं। इन आकृतियों के क्षेत्रफल ज्ञात करने की प्रक्रिया को हम कुछ उदाहरणों द्वारा स्पष्ट करेंगे। आइए पहला उदाहरण देखते हैं। आकृति में 56 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार लॉन ए बी सी डी के दो ओर बनी हुई दो वृत्ताकार फूलों की क्यारियां दर्शाई गई हैं। यदि प्रत्येक वृत्ताकार क्यारी का केंद्र लॉन के विकर्णों का परिच्छेद बिंदु O है तो वर्गाकार लॉन तथा फूलों की क्यारियों के क्षेत्रफलों का योग ज्ञात कीजिए। पाई बराबर बाईस बटा सात का प्रयोग कीजिए। आइए हल समझ लेते हैं। संपूर्ण क्षेत्रफल बराबर है त्रिज्यखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल प्लस त्रिज्यखंड ओ डी सी का क्षेत्रफल प्लस ओ ए डी का क्षेत्रफल प्लस ओ बी सी का क्षेत्रफल। ठीक है बच्चों, आकृति आपने समझ ली। आइए अब हम इसको यहाँ पर हल करेंगे। नब्बे बटा तीन सौ साठ गुना बाईस बटा सात गुना अट्ठाईस गुना छप्पन प्लस नब्बे बटा तीन सौ साठ गुना बाईस बटा सात गुना अट्ठाईस गुना छप्पन प्लस एक बटा चार गुना छप्पन गुना छप्पन प्लस एक बटा चार गुना छप्पन गुना छप्पन। और सरल कर लेते हैं। एक बटा चार गुना अट्ठाईस गुना छप्पन हमने उभयनिष्ठ कर लिया और हमें मिलेगा बाईस बटा सात प्लस बाईस बटा सात प्लस दो प्लस दो। इसको हल करके हम पाते हैं सात गुना छप्पन बटा सात और कोष्टक में 22 प्लस बाईस प्लस चौदह प्लस चौदह और इसको हल किया हमने, हमें मिला छप्पन गुना बहत्तर जो बराबर होगा चार हज़ार बत्तीस मीटर स्क्वायर के। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। उदाहरण दूसरा, आकृति में छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जहां ए बी सी डी भुजा 14 सेंटीमीटर का एक वर्ग है। हल देखिए, वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर होगा 14 गुना 14 जो है एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर के। प्रत्येक वृत्त का व्यास कितना होगा? चौदह बटा दो जो हुआ सात सेंटीमीटर। इसलिए प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या कितनी हुई? सात बटा दो सेंटीमीटर। अतः एक वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा बच्चों? पाई आर स्क्वायर. तो पाई का मान है बाईस बटा सात गुना सात बटा दो गुना सात बटा दो। इस प्रकार ये हुआ एक सौ चौवन बटा चार जो बराबर हुआ सतहत्तर बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। इसलिए चारों वृत्तों का क्षेत्रफल बराबर होगा चार गुना सतहत्तर बटा दो। इस प्रकार हमने इसको यहाँ पे हल किया और दो से सतहत्तर को गुना करके हमें मिला एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। अतः छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होगा? एक सौ छियानवे माइनस एक सौ चौवन जो हुआ बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। तीसरा उदाहरण, आकृति में छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जहां ए बी सी डी भुजा 10 सेंटीमीटर का एक वर्ग है तथा इस वर्ग की प्रत्येक भुजा को व्यास मानकर अर्धवृत्त खींचे गए हैं। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार का प्रयोग कीजिए। आइए चार अछायांकित क्षेत्र को एक, दो, तीन और चार से अंकित करें। आइए आगे समझते हैं। पहले का क्षेत्रफल प्लस तीसरे का क्षेत्रफल बराबर होगा ए बी सी डी का क्षेत्रफल माइनस दोनों अर्धवृत्तों का क्षेत्रफल, जिनमें से प्रत्येक त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है, जो बराबर हुआ दस गुना दस माइनस दो गुना एक बटा दो गुना पाई गुना पाँच इंटू पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको आप देखिए हल करिए, दस गुना दस कितना हुआ?
सौ माइनस तीन दशमलव एक चार, ये दो से दो कट गया और पाँच गुना पाँच कितना हो गया? पच्चीस। इस प्रकार सौ माइनस तीन दशमलव एक चार गुना पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको हमने हल किया। सौ माइनस अठहत्तर दशमलव पाँच जो बराबर हुआ इक्कीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर के। इसी प्रकार दूसरा जो था उसका क्षेत्रफल प्लस चौथा का क्षेत्रफल दोनों को मिला के हमें मिलेगा इक्कीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। अतः छायांकित डिज़ाइन का क्षेत्रफल कितना होगा? ए बी सी डी का क्षेत्रफल माइनस कोष्टक में एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार का क्षेत्रफल, जो बराबर होगा सौ माइनस दो गुना इक्कीस दशमलव पाँच यानी सौ माइनस तिरालीस, जो बराबर हुआ सत्तावन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। आपकी प्रश्नावली बारह दशमलव तीन का पहला प्रश्न, आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यदि PQ बराबर है 24 सेंटीमीटर, PR बराबर है 7 सेंटीमीटर तथा O वृत्त का केंद्र है। देखिए ये 24 सेंटीमीटर है, ये 7 सेंटीमीटर हमें दिया है। देखिए क्यू पी आर ये कोण कितना होगा बच्चों? 90 डिग्री। ये जानते हो क्यों? क्योंकि क्यू आर हमारे पास व्यास है, अतः कोण आर पी क्यू नब्बे डिग्री होगा, क्योंकि अर्धवृत्त में बना कोण हमेशा समकोण होता है। ठीक है बच्चों, इस प्रकार त्रिभुज पी क्यू आर में पाइथागोरस प्रमेय द्वारा हम निकालेंगे आर पी का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर बराबर होगा आर क्यू के स्क्वायर के। इस प्रकार सात का स्क्वायर प्लस चौबीस का स्क्वायर बराबर होगा आर क्यू के स्क्वायर के। आइए आगे हल करते हैं। आर क्यू का स्क्वायर बराबर होगा पाँच सौ छिहत्तर प्लस उनचास जो बराबर है छः सौ पच्चीस। इस प्रकार आर क्यू होगा पच्चीस सेंटीमीटर के बराबर। इसलिए वृत्त की त्रिज्या आर क्यू बटा दो होगी, जो कि है पच्चीस बटा दो सेंटीमीटर। छायांकित भाग का क्षेत्रफल हम निकालेंगे, जो बराबर होगा अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस एक बटा दो पी क्यू आर का क्षेत्रफल। देखिए एक बटा दो गुना पाई आर स्क्वायर माइनस एक बटा दो गुना पी क्यू गुना पी क्यू। इस प्रकार एक बटा दो गुना पाई गुना पच्चीस बटा दो गुना पच्चीस बटा दो माइनस एक बटा दो गुना सात गुना चौबीस। इसको आगे हल कर लेते हैं। एक बटा दो गुना बाईस बटा सात गुना पच्चीस बटा दो गुना पच्चीस बटा दो माइनस, यहाँ देखिए दो से चौबीस को काटेंगे बारह और बारह को सात से गुना करेंगे चौरासी आ जाएगा। इस प्रकार हमें मिलेगा दो से इसको काटेंगे ग्यारह गुना छः सौ पच्चीस बटा अट्ठाईस माइनस चौरासी। तो बच्चों ये हमें मिला छः हज़ार आठ सौ पचहत्तर माइनस दो हज़ार तीन सौ बावन बटा अट्ठाईस, जिसको हम हल करके प्राप्त करते हैं चार हज़ार पाँच सौ तेईस बटा अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर। आइए अब अगला प्रश्न करते हैं। दूसरा प्रश्न, आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यदि केंद्र ओ वाले दोनों संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः सात सेंटीमीटर और चौदह सेंटीमीटर हैं तथा कोण AOC बराबर है चालीस डिग्री। देखिए ये हमारे पास सात सेंटीमीटर है और यहाँ से लेके यहाँ तक ये चौदह सेंटीमीटर है। छोटे वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, बड़े वृत्त की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है। आइए अब इसको सूत्र द्वारा हल करते हैं। छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर होगा चालीस बटा तीन सौ साठ गुना पाई गुना चौदह का वर्ग माइनस चालीस बटा तीन सौ साठ गुना पाई गुना सात का वर्ग। अब इसको हल कर लेते हैं। ये देखिए नौ चौक छत्तीस होता है तो एक बटा नौ गुना बाईस बटा सात गुना एक सौ छियानवे माइनस एक बटा नौ गुना बाईस बटा सात गुना उनचास। इस प्रकार हमें मिलेगा छः सौ सोलह बटा नौ माइनस एक सौ चौवन बटा नौ। इस प्रकार चार सौ बासठ बटा नौ मिला। इसको हम तीन से अब भाग कर देंगे तो हमें मिलेगा एक सौ चौवन बटा तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। आ गया समझ में बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। तीसरा प्रश्न, आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यदि ABCD भुजा 14 सेंटीमीटर का एक वर्ग है तथा APD और BPC दो अर्धवृत्त हैं। बहुत ही प्यारा प्रश्न है।
वृत्त की भुजा 14 सेंटीमीटर है, अतः अर्धवृत्त की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर होगी। अर्धवृत्तों का क्षेत्रफल क्या होगा? दो गुना एक बटा दो गुना पाई आर स्क्वायर. इस प्रकार ये हुआ बाईस बटा सात गुना सात गुना सात और ये हुआ एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। वृत्त का क्षेत्रफल हम जानते हैं चौदह गुना चौदह कितना हुआ? एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। छायांकित भाग का क्षेत्रफल इस प्रकार हुआ एक सौ छियानवे माइनस एक सौ चौवन, जो बराबर हुआ बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर के। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जहां भुजा 12 सेंटीमीटर वाले एक समबाहु त्रिभुज ओ ए बी के शीर्ष ओ को केंद्र मानकर 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्तीय चाप खींचा गया है। ठीक है बच्चों, आकृति देखिए। हम जानते हैं कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितना होता है? 60 डिग्री का होता है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल भी हम जानते हैं, वर्गमूल तीन बटा चार गुना बारह गुना बारह, जो भुजा के बराबर है। इस प्रकार ये बराबर हुआ वर्गमूल तीन बटा चार गुना बारह गुना बारह सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर हुआ समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, जो बराबर होगा वर्गमूल तीन बटा चार गुना बारह गुना बारह प्लस तीन सौ बटा तीन सौ साठ गुना बाईस बटा सात गुना छः गुना छः के। और हम हल करके पाते हैं कि ये होगा छत्तीस गुना वर्गमूल तीन प्लस बाईस गुना तीस बटा सात, और इस प्रकार ये बराबर हुआ छत्तीस वर्गमूल तीन प्लस छः सौ साठ बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर। समझ में आया बच्चों? चलिए अब अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न पाँच, भुजा चार सेंटीमीटर वाले एक वर्ग के प्रत्येक कोने से एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का एक चतुर्थांश काटा गया है तथा बीच में दो सेंटीमीटर व्यास का एक वृत्त भी काटा गया है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। प्रत्येक चतुर्थांश की त्रिज्या कितनी है बेटा? एक सेंटीमीटर।
और इसका हमें व्यास दिया है दो, तो इसकी भी त्रिज्या कितनी हुई? एक सेंटीमीटर। प्रत्येक चतुर्थांश की त्रिज्या एक सेंटीमीटर हुई। प्रत्येक चतुर्थांश का क्षेत्रफल कितना होगा? नब्बे डिग्री बटा तीन सौ साठ गुना बाईस बटा सात गुना एक, जो बराबर होगा ग्यारह बटे चौदह सेंटीमीटर स्क्वायर के। अब देखिए आगे, वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा? पाई आर स्क्वायर, मतलब बाईस बटा सात गुना एक गुना एक, जो हुआ बाईस बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर के। वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा? चार का वर्ग यानी चार गुना चार, सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। छायांकित भाग का क्षेत्रफल इस प्रकार हुआ सोलह माइनस बाईस बटा सात माइनस चार गुना ग्यारह बटा चौदह। इसको हल कर लेते हैं। सोलह माइनस बाईस बटा सात माइनस बाईस बटा सात, जो बराबर हुआ एक सौ बारह माइनस चवालीस बटा सात, जिसको हल करके हम पाते हैं अड़सठ बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न छः, एक वृत्ताकार मेजपोश जिसकी त्रिज्या 32 सेंटीमीटर है में बीच में एक समबाहु त्रिभुज एबीसी छोड़ते हुए एक डिज़ाइन बना हुआ है, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। इस डिज़ाइन का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए हल समझ लेते हैं। वृत्त की त्रिज्या कितनी है? बत्तीस सेंटीमीटर। डिज़ाइन का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे? तीन गुना एक सौ बीस बटा तीन सौ साठ गुना बाईस बटा सात गुना बत्तीस गुना बत्तीस माइनस एक बटा दो बत्तीस गुना बत्तीस गुना साइन एक सौ बीस डिग्री। ये हमने सूत्र लगाया है और जो बराबर होगा तीन गुना एक बटा तीन गुना बाईस बटा सात गुना बत्तीस गुना बत्तीस माइनस एक बटा दो गुना बत्तीस गुना बत्तीस गुना वर्गमूल तीन बटा दो। ये साइन एक सौ बीस का मान है, जो बराबर होगा तीन कोष्टक में बत्तीस गुना बत्तीस और उभयनिष्ठ लेने के बाद बाईस बटा इक्कीस माइनस वर्गमूल तीन बटा चार के, जो बराबर हुआ तीन कोष्टक में एक हज़ार चौबीस और उभयनिष्ठ लिया हमने यहाँ पे बत्तीस गुना बत्तीस को एक हज़ार चौबीस और ये हमारे पास आया अट्ठासी माइनस इक्कीस वर्गमूल तीन बटा चौरासी के। इसको हमने हल किया और हमें मिलेगा 512 और कोष्टक में अट्ठासी माइनस इक्कीस वर्गमूल तीन बटा चौदह। तो इस प्रकार हमें प्राप्त होगा दो सौ छप्पन कोष्टक में अट्ठासी माइनस इक्कीस गुना वर्गमूल तीन बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। आकृति में ए बी सी डी भुजा 14 सेंटीमीटर वाला एक वर्ग है। ए बी सी और डी को केंद्र मानकर चार वृत्त इस प्रकार खींचे गए हैं कि प्रत्येक वृत्त तीन शेष वृत्तों में से दो वृत्तों को बाह्य रूप से स्पर्श करता है। छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हल को समझ लेते हैं। ए बी सी और डी को केंद्र मानकर खींचे गए प्रत्येक वृत्त चतुर्थांश बनाते हैं, जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है। प्रत्येक चतुर्थांश की त्रिज्या कितनी हुई? सात सेंटीमीटर। प्रत्येक चतुर्थांश का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे? ये बराबर होगा 90 डिग्री बटा 360 डिग्री गुना बाईस बटा सात गुना सात गुना सात, जो बराबर होगा, देखिए इसको हमने काटा तो चार गुना कट गया और यह हमारे पास मिलेगा चार गुना एक बटा चार गुना बाईस गुना सात, जो बराबर होता है एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर हुआ चौदह गुना चौदह, जो बराबर हुआ एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। छायांकित भाग का क्षेत्रफल इस प्रकार हुआ एक सौ छियानवे माइनस एक सौ चौवन, जो बराबर है बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए अब गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लीजिए। पहला प्रश्न, त्रिज्या 14 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जिसके संगत त्रिज्याखंड का कोण 60 डिग्री है। दूसरा प्रश्न, एक वृत्ताकार पार्क के अनुदिश बाहर की ओर 21 मीटर चौड़ी एक सड़क है। यदि पार्क की त्रिज्या 105 मीटर है तो सड़क का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तीसरा प्रश्न, एक 20 सेंटीमीटर लंबे तार के टुकड़े को मोड़कर एक वृत्त का चाप बनाया गया है, जो इस वृत्त के केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है। वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। अगला प्रश्न प्रश्न चार, व्यास 20 सेंटीमीटर वाले वृत्त की एक जीवा उसके केंद्र पर 90 डिग्री का कोण बनाती है।
इस वृत्त के संगत दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पाई का मान तीन दशमलव एक चार का प्रयोग कीजिए। प्रश्न पाँच, किसी वृत्ताकार खेल के मैदान का क्षेत्रफल बाईस हज़ार एक सौ छिहत्तर मीटर स्क्वायर है। इस मैदान पर पचास रुपये प्रति मीटर की दर से बाड़ लगाने का व्यय ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, अभ्यास कीजिएगा। आइए अब सारांश देख लेते हैं। हमने पढ़ा त्रिज्या आर वाले एक वृत्त के त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल जिसका केंद्रीय कोण थीटा है, थीटा बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर होता है, जहां थीटा को डिग्री अंशों में मापा जाता है। दूसरा, त्रिज्या आर वाले एक वृत्त के त्रिज्याखंड के चाप की लंबाई जिसका केंद्रीय कोण थीटा है, थीटा बटा तीन सौ साठ गुना दो पाई आर होती है, जहां थीटा को डिग्री यानी अंशों में मापा जाता है। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।